TATA कंपनी TATA Zest को वापस से इंडिया में लॉन्च करने वाली है, क्योंकि भाई एक टाइम पे जो TATA की Zest है ये फ्लॉप हो गई थी 2020 में और उस टाइम पे लॉकडाउन लगे थे वैसे भी। तो अब जो है TATA की Zest वापस से कम बैक करने वाली है, जिसमें कि कंपनी नए अपडेट करने वाली है और आज के टाइम पे TATA की कोई भी गाड़ी फ्लॉप नहीं जा रही है। तो अब जो है TATA Zest आपको वापस से इंडिया में मिलने वाली है, जिसमें कि आपको काफ़ी बड़े बड़े नए अपडेट्स मिल जाएंगे, इंजन को लेके, फीचर्स को लेके, लुक्स को लेके। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो को और बात करते हैं Zest के इंजन से। तो ये गाड़ी जो है आपको पेट्रोल के साथ मिलेगी, साथ ही आपको CNG के साथ भी मिल जाएगी और TATA कंपनी Zest को ईवी के साथ भी लॉन्च करेगी। और भाई पहले इसमें आता था डीजल, तो वो तो अब मिलेगा नहीं। गाड़ी में जो है आपको मिल जाएगा 1.2 लीटर का इंजन, जो कि आपको पेट्रोल 3 सिलेंडर इंजन देखने को मिल जाएगा। और ये गाड़ी जो है आपको लगभग देगी 90 एचपी के आसपास तक का max power by power figure ऊपर नीचे आपको मिल सकती है। और जो गाड़ी का टॉर्क है वो आपको 130 से लेके 140 एनएम के बीच में देखने को मिल सकता है। पहले इसका भाई टॉर्क था 200 एनएम, क्योंकि तब ये डीजल पे थी। और इसका जो माइलेज है पेट्रोल पे वो निकल के आएगा 17-18 पे, और CNG जो है भाई आराम से आपको 22-24 का माइलेज दे देगी। और जो टॉप स्पीड है वो आपको मिलने वाली है लगभग मान के चलो 170 के आसपास की। अब जो है बात करते हैं गाड़ी के लुक्स। तो भाई लुक्स तो डेफिनेटली चेंज होने वाले हैं भाई। स्क्रीन पे आपको ओल्ड वाली Zest दिख रही है, तो इसमें आपको नए एलईडी के हेडलैम्प देखने को मिलेंगे, जो कि आपको मिल जाएंगे प्रोजेक्टर के साथ। और इसमें जो है आपको मिल जाएंगे नए शेप के एलईडी के डीआरएल्स, जो कि आपको टी शेप में मिल जाएगा। साथ ही कंपनी इस गाड़ी में आपको कंपनी फिटेड Top Model में मिल जाएगा इंटीग्रेटेड फॉग लैंप, और इसकी बाइक जो ग्रिल है वो आपको न्यू मिलेगी। बाकी जो है इस गाड़ी में आपको TATA का थ्री में लोगो मिल जाएगा, बोनट और फेस कंपनी बिल्कुल ही चेंज कर देगी। जो भाई साइड मिरर्स हैं उसमें आपको मिल जाएंगे इंटीग्रेटेड डीआरएल कह लो चाहे इंडिकेटर कह लो। जो गाड़ी का साइड लुक है कंपनी वो बिल्कुल ही मस्कुलर कर देगी, नया क्लैडिंग आपको लगा के दे देगी डोर वगैरह पे। जो गाड़ी का भाई बैक पैनल है, यानी कि जो गाड़ी की टेल लाइट है, टेल गेट है, वो भी कंपनी आपको नया देगी। गाड़ी में आपको न्यू शेप की एलईडी की टेल लाइट देखने को मिल जाएगी, Zest की ब्रांडिंग मिल जाएगी, TATA का लोगो मिल जाएगा, rear view camera, rear defogger, rear washer wiper वगैरह आपको देखने को मिल जाएगा। साथ ही भाई Zest में अब आपको कंपनी सनरूफ भी प्रोवाइड करा देगी और ये गाड़ी आपको कुछ डुअल टोन कलर ऑप्शन के साथ देखने को मिलेगी। साथ ही आपको इसमें ऑल ब्लैक का भी एडिशन देखने को मिलेगा, यानी कि डार्क एडिशन, जो कि TATA कंपनी अपने अल्ट्रोज, हरियर, नेक्सान में नेक्सॉन में देती रहती है।
और इसका भाई जो प्राइस है, लास्ट टाइम इसका जो प्राइस था वो था पाँच लाख बहत्तर हज़ार रुपये, लेकिन जो है भाई ये गाड़ी अब आपको छः लाख पैंतीस हज़ार रुपये के आसपास तक का स्टार्टिंग एक्स शोरूम देखने को मिल सकती है। और भाई जो टॉप वेरिएंट होगा वो करीब करीब नौ लाख साठ हज़ार रुपये के आसपास तक जा सकता है। और कंपनी जो है जेस्ट को आने वाले डेढ़ से दो महीने के बीच में लॉन्च करने का प्लान कर सकती है। लेकिन भाई अभी तक गाड़ी की जो टेस्टिंग वगैरह है उसको लेके कोई भी फ़ोटोज़ इमेजेस नहीं आई हैं। तो भाई अभी तक कंपनी की ओर से कोई भी ऑफिशियल अनाउंसमेंट नहीं है। और इसके भाई जो डायमेंशंस होंगे, जो वेट होंगे, उनमें आपको डेफिनेटली बहुत बड़ा डिफरेंस देखने को मिल जाएगा। बाकी जो है गाड़ी में आपको फ्रंट में डिस्क, रियर में drum, ABS, EBD, hill assist, traction control मिल जाएगा। और भाई जो TATA की जो जेस्ट होगी, इसकी जो बिल्ड क्वालिटी है वो तो आपको अच्छे से पता है कि कैसी रहने वाली है। सामने अगर स्विफ्ट है तो स्विफ्ट का तो हालत आपको पता है और जेस्ट किस कंडीशन में रहेगी वो आपको पता है। गाड़ी में जो है भाई आपको एयर बैग डेफिनेटली मिलेंगे ही। आपको भाई इसमें मिल जाएगा हैंड रेस्ट, चाहे इसकी जो सारे विंडो हैं वो आपको पावर विंडो के साथ मिल जाएगी। गाड़ी में आपको की लेस एंट्री मिल जाएगा, की रिमाइंडर मिल जाएगा, वायरलेस चार्जर मिल जाएगा भाई, एसी के वेंट्स मिल जाएंगे। जो एमआईडी है वो आपको टीएफटी की मिलेगी जो कि बड़ी रहेगी, जिसमें कि आपको बहुत सारे कंट्रोल्स मिल जाएंगे। और भाई जो गाड़ी के स्टीयरिंग है वो आपको टी शेप में मिलेगी, नई वाली नेक्सॉन की तरह। बाकी भाई कंट्रोल्स आपको मिल जाएंगे स्टीयरिंग पे भी, और गाड़ी का जो मिडल कंसोल है, जो क्लस्टर है, वो भी आपको न्यू मिलेगा। बाकी भाई जो इंटीरियर है वो आपको डुअल टोन में देखने को मिल सकता है, जैसे कि ब्लैक रेड, ब्लैक पर्पल, तो कुछ ऐसा आपको मिलेगा इंटीरियर। बाकी भाई चाहो तो वेट कर लेना भाई, जो वीडियो है लाइक कर दो। मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, बाय। लाइक जरूर कर देना।